जिस तरीके से संज्य सिंग को जवानत मिल गई है और वो जवानत से बाहर आ चुके हैं और आज वो पार्टी की कार्याले पर पहुँचे हैं आप देख रहे हैं जिस प्रकार से उन में उत्सा है और उनके समर्थरकों में उत्सा है और पूरी आमअज़ी पार्टी में उत्सा है आज वह अपने पार्टी कारयाले से क्या देखने लायक होगा और कहीं न कहीं संजय सिंग वाकई सेर हैं सेर की तरीके दारते हैं तो अच्छे अच्छो का पसीना छुड़ा देते हैं तो ये संजय सिंग आमादी पार्टी के गद्दावर नेता है और उन्होंने इस 35 मिनिट के वीडियो में बता दिया है कि देश में ताना साह को लेकर किस तरीके से उन से लड़ाई लड़नी है और ED की जिस तरीके से कारवाई से बचे हैं और उनको जवानत मिली है उनको ये हला कि कहा गया है कि वो ये सब चीजें नहीं कर सकते हैं बाहर अपने केस के बारे में नहीं बता सकते हैं तो ये सब ना करके उन्होंने मंच से जो जिस तरीके से भारती जन्ता पार्टी और देश के प्रदानमति नरेन मोधी जी पर चुनावी संगर्ष को लेकर जिस तरीके से ब्रश्टाचार को लेकर और जिस तरीके से ताना साही को लेकर उन्होंने बोला है उससे वाकई कहीं नहीं कहीं बहुत बड़ी यह वीडियो आप देद लीजिए आपका रोंग टेखड़े करें भारत माता की इंकलाब इंकलाब हमारा एक एक कार्यकरता जो भारती जनता पार्टी की ताना साही का जम कर मुकाबला कर रहा है उसको सबको फिर्दय की गहरायों से बढ़ाई देना चाहता हूं और नमन करना चाहता हूं और इस आम आदमी पार्टी के कार्याले से देश के ताना साही को अगर मेरी आवाद सुनाई दे रही है तो मैं बताना चाहता मैं बताना चाहते हूँ यह आम आदमिक पार्टी है हमां अंदोलन की कोक से पैदा हुए है तुम्हारे किसी बदर घुड़की से डरने वाले नहीं है तुम्हारे किसी बदर घुड़की को डरने वाले नहीं है तुम हमारी पार्टी को बर्बाद करना चाहते हो अर्विंद केजरिवाल को तुमने जेल में भैज दिया मनेसी साथिया को तुमने जेल में भैज दिया सतेन जेन को तुमने जेल में भैज दिया उनका गुनाः क्या है उनका गुनाः ये है कि वो दिल्ली की दो करोण जनता को अच्छी सिच्छा देना चाहते है उनका गुना यह है कि वो दिल्ली के बुदर्गों को तीर ध्यात्रा कराना चाहते है उनका गुना यह है कि वो मुफ्त में पानी देना चाहते है हमारी माताओं बेहनों को आर्थिक संकट में अपने पती का चेहरा ना देखना पड़े इसलिए एक हजार रूपए की आर्थिक सहायता देना चाहते है उनका गुनाह यह है कि हमारी माताओं बेहने जो मजदूरी करती है उनके पास बसका किराया नहीं होता एकातो वाले की बेटी जो खालत जाती है उसके पास बसका किराया नहीं होता उनका गुनाह यह है कि अर्विंद केजरिवाल कहते है हमारी बेटियों को हमारी माताओं को बसकी यात्रा के लिए एक रूपए नहीं देना पड़ेगा तुम हिंदोस्तान की सबसे बेहतरी सरकार अर्विंद केजरिवाल की सरकार को गिराना चाहते हो तोड़ना चाहते हो हमारे बिदायकों को डराना चाहते हो आतिसी को गिरिफ्तार करोगे सौरभ भरत द्वाज को गिरिफ्तार करोगे दुर्गेस पॉठक को गिरिफ्तार करोगे रागोश चद्दा को गिरिफ्तार करोगे हमारे बिधायकों के घर पे छापे मारी करोगे इन कंटेक्स का छापा गुलाव सिंग पे कैलास गेलोच से साले चार घंटे पूस्ताच ताना साही मचा रखिया है इस देश के अंदर ताना साही मचा रखिया है मैं कहना चाहता हूँ छे महीने जेल में रहके आया हूँ नरेंदर मोदी जी कान खोल कर सुन लो आम आदमी पार्टी का एक एक कर करता आम आदमी पार्टी का एक एक नेता आम आदमी पार्टी का एक एक मंत्री और विधाक अपने नेता अरविंद केजरिवाल के साथ खड़ा है अरविंद केजरिवाल के साथ खड़ा है दिल्ली के मुख्य मंत्री के साथ खड़ा है क्या कह रहे है भाजपाई भाजपाई कह रहे है केजरीवाल इस्तीफा क्यों नहीं देते केजरीवाल इस्तीफा क्यों नहीं देते ये केजरीवाल का इस्तीफा नहीं माग रहे है याद रखना ये कह रहे है केजरिवाल दो करोण जनता का पानी क्यों नहीं बंद करते केजरिवाल मुफ्त बिजली क्यों नहीं बंद करते केजरिवाल मुहला क्लीनिक क्यों नहीं बंद करते केजरिवाल बसकी यात्राक फ्री जो मिल रही है उसको क्यों नहीं बंद करते अरे एक छोटी सी सरकार दिल्ली की केजरिवाल की सरकार इतनी बेहतरीन सरकार है कि उसके जवाब में गुजरात के अंदर स्कूल दिखाने के लिए मोदी जी को टेंट का स्कूल दिखाना पड़ा याद है कि भूल गया आती सी जी याद है ना याद है न आप एजूकेशन मिनिस्टर आपने देखा होगा हमारे कारकरताओं ने का अच्छे स्कूल बनाएंगे अच्छे स्कूल बनाएंगे जहाँ पर मुख्यमंत्री थे नरंदर मोदी जी उन्होंने का केजरिवाल के टक्कर का स्कूल हमको दिखाना है तो उन्होंने कृतिम स्कूल तयार किया टेंट वाला टेंट वाला स्कूल तयार किया हमने दिल्ली के अंदर टेंट वाले स्कूल की जगह एर कंडिशन कमरों का स्कूल तयार किया और नरंदर मोदी ने पचीश साल गुजरात में भाजपाईयों के सासन के बाद टेंट वाला स्कूल तयार किया इस्तीफा दे दो भाई कल को भगवंत मान को गिरिफ्तार कर लो कह दोगे इस्तीफा दो वो केरला के मुख्य मंत्री विजियन उनकी बेटी पे जाद सुरू कर दी कहेंगे विजियन जी इस्तीफा दो मंता बनर जी जी के भतीजे पे जाद सुरू कर दी कहेंगे ममता बनर जी जी इस तीफाद दे दो तो इस देश के कानून में कहते हो मुख्य मंत्री और आम आदमी बराबर है तो जरा मुझे बताईए सुमनाद भारती कानून के जानकार है क्या प्रधान मंत्री को कानून में छूट है कानून में छूट है क्या छूट है क्या अरकल को एक मुकदमा मुहाली में लिखा जाएगा, दो दरोगा वहां से आएगा, एक मुकदमा जारखन में लिखा जाएगा, तीन दरोगा वहां से आएगा, एक मुकदमा तमिलनाडू में लिखा जाएगा, पांच दरोगा वहां से आएगा, और पांच मुकदमा बंगाल म में हमारी ममता दीदी लिख लेंगे तो दस दरोगा वहां से आ जाएंगे दस दरोगा आ जाएंगे और मोहाली और रोपड़ वाला दरोगा आएगा कहेगा नरिंदर मोदी जी घर पे हैं तो भात पाईयों जवाद दो इसका क्या देश का प्रधान मंतरी बंगाल के ठाने में जाके जाएंगे में सामिल होगा की नहीं होगा बताओ मुझे कि जवाज जो इसका क्या वह सामिल होगा तमिलनाडू की जाच में क्या वह जाच में सामिल होगा पंजाब के अंदर कि दरोगा डी-एस-पी-एस-पी इनीर विपक्ष के राज्यों से रेवन्त रेड़ी के राज से सिद्धा अरमईया के राज से पहुँँच गए गृह मंत्री अमिस्का के घर में बोले हमिस्का है उससे पूंचाच करनी है हुआ कि कहेंगे हम तो ऑफो ग्रृłaakा मंत्री तो सब समान है इसलिए भाजपाई ओ यह न्वटंग की अमारे साथ मत कहिं अबावेंगे और दिल्ली की दो करोड़ जनता के लिए काम करेंगे दिल्ली की दो करोड जनता के लिए काम करेंगे कहते हैं चिठी कैसे लिखेंगे छे मईने जेल में रहके आया भाई छे मईने जेल में रहके आया आतीसी जी कैलाज गैलोत के पाद जेल भी भाग है उनसे पता कर लीजेगा मैंने तो DPR भी पढ़ा संजी उजा को रास्ते में बता रहा था जेल मैनुवल में लिखा है कोई भी व्यक्ती जेल में रहके असीमित चिठीया लिख सकता है असीमित पढ़ ले ना पता नहीं हमारे मीडिया वाले क्यों नहीं पढ़ पाते बहस चल रही थी केजरिवाल सरकार कैसे लिखेंगे कैसे चलाएंगे चिठी कैसे लिखेंगे असीमित चिठीया लिख सकते हैं अब असीमित उसकी कोई लिमिट नहीं है और अगर कोई सरकारी चिठी लिखनी है तो कोड से पर्मिशन और अगर और सरकारी चिठी कोई एक मिनट सुन लो बात और कोई सरकारी चित्थी लिखनी है तो जेल सुप्रिंटेंडेंट उस चित्थी पे मोहर लगाते इसको अटेस्ट कर देता है अटेस्ट कर देता है पढ़ लेना सारे कानून तो तुम लोग जेल भेज भेज के पढ़वा दे रहे हैं हम लोगों सारे कानून पढ़वा दे रहे हैं सारे कानून पढ़वा दे रहे हैं मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ इनका जवाब देने का वक्त आ गया है मोधी जी क्या कहते हैं मोधी जी कहते हैं भरस्टाचारियों को छोड़ूंगा नई भरस्टाचारियों को छोड़ूंगा नई भरस्टाचारियों को छोड़ूंगा नई पूरत से लेके पस्चिम तक उत्तर से लेके दक्षिन तक जितने भरस्टाचारियों सबको भाजप मैं सामिल करूँगा गलत तो नहीं कह रहां भाई है घलत तो नहीं कह रहां है रात में दस बजशागि किस जजबे के साथ हमारा काल करता है ललकार रहा रहाई देखा मोदी जी देखा आके तós है महा हỷ्ख़ा बणरगुलकी से दरने वाला था भाज भाजबयों कि बनरगुलकी से एक कारकरता हमारे डरने वाला रूप लाठी चलाओगे ना लाठी चलाओगे तुम्हारे पास जितनी मजबूत लाठी ए उस से मजबूत हमारे कंदे हैं उससे मजबूत हमारे सीने हैं उससे मजबूत आम आदमी पार्टी का एक-एक कारकरता का जज़बा है लाठी चलाओगे कहते हैं ब्रस्टाचारियों को नहीं छोड़ूंगा एक-एक ब्रस्टाचारी को सामिल करूंगा मुझे आतिसी जी भाजपा के कारकरताओं बड़ी द्याती है सौरब भाई बहुत द्याती है बिचारे आसाम में तैयार हुए वाटर गोटाला वाटर गोटाला वुकले तैयार की लाठी से उसको छे महीने तक बाता कि ये हैमंत विच्ट्यसर्मा का ब्रस्टाचार है है मंत जी क्या हुआ उसके बाद क्या हुआ कार करता जुलूस निकाल रहा था मोदी जी हेमंत विशु सर्मा को गले लगा रहे थे गले लगा रहे थे वो रोने लगा उसने का रहे इसने तो वाटर घोटाला किया है वो ले कुछ ने अब हमारा भाई है उसको मुख्यमंत्री बना लिए उसके बार करने लगे अजीरल लगे मोदी जी कारें रहें पिसंग करे गां अब उसका आरा लगा रहें पिसंग था प्ता चला उसको भी गले लगा लिया एपिसंग है मिख्शन मुसरीर चीन घोटा ला किया है सव करोण का पिर चगन मुझबल महारास्था सदन का घोटा ला किया है और तो और ये भाजपाईओं इनको सरम नहीं आती केते रास्टवादी हैं कह रहे थे आदर्स घोटाला क्या है हमारे जवानों का पैसा खाया है ये किया है वो किया है आदर्स घोटाले के खिलाब भाजपा का कार करता लाठी का रहा था आदर्स घोटाले वाले मुखald मंत्री को उठाके राज्यसभा में भेज दिया भाजपाईोंने असोक चवहान को भेज दिया के लगे सारधा स्कैम किया नार्दा स्कैम किया मुकुल राय सुवंदु अधिकारी को भाजपा में सामिल कर लिया तो मैंने भाजपाईyों के लिए नारा बनाया है जो जितना बड़ा भ्रस्टा चारी वह उतना बड़ा पदा अधिकारी है जो जितना बड़ा भ्रस्टाचारी वो उतना बड़ा पदाधिकारी भाजपा का पदाधिकारी मैं भाजपाईयों के लिए बने बोला गोपाल भाई भाजपाईयों के लिए नारा बनाये जेल में खाली ते कुछ तो काम करना था जो जितना बड़ा भ्रस्टाचारी वो उतना बड़ा पदा अधिकारी है और और भाजपाई जब भ्रस्टाचार के खिलाब बोलते हैं तो ऐसा लगता है ओसामा बिन लादेन आइंसा पर उपदेश दे रहा है प्रस्टाचार के खिलाब बोलेंगे भाजपाई के खिलाब बोलेंगे जिस आदमी ने आई आरेस की नौकरी को लाद मारके भारत की जनता की सेवा करने का संकल्प लिया जिस आदमी ने तेरा दिन तक ब्रस्टाचार के खिलाब फांदोलन चलाया पंदरा दिन तक का अंसन रखा जिस आदमी ने पूरे देश को जगाने का काम किया आम आदमी को ताकत देने का काम किया आप उसके इमानदारी के उपर सवाल उठाते हैं कहते हैं ब्रस्टा चार के खिलाब बोलोगे भाजपाईयों तुम तुम बोलोगे तुम बोलोगे भारती जन्ता पार्टी वो पार्टी है हिंदुस्तान की एक मात्र पार्टी याद रख लेना जिस पार्टी का रास्टी अध्यक्ष भारत माता के रक्षा सवदे में रिश्वत खाते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया था पंकज भाई कौन पकड़ा गया था बंगारू लक्षमर वो कौन था भारती जन्ता पार्टी का रास्टी अध्यक्ष कैमरे के सामने किस मामले में रिश्वत ले रहा था रक्षा सवदे में किसके रक्षा सवदे में भारत माता के रक्षा सवदे में इनके डफ्तर में फोटो लगा उसका जिस पार्टी के रास्टी अध्यक्ष को पूरी दुनिया में भारत माता की रक्षा सवदे में दला लिखाते हुए देखा वो पार्टी प्रस्टाचार क सवाल उठाते हो, भाजपाई हो तुम लोग, तुम लोग उठाते हैं सवाल, अरे इतना ही नहीं, बिल्कुल ठीक का सौरब भाई ने, बंगारू लक्षमन को सिर्फ रिश्वत खाते दुनिया में नहीं देखा, बंगारू लक्षमन को रिश्वत खोरी के मामले में सजा हु अगला नाम क्या है बी जेपी नहीं, बंगारू जनता पार्टी क्या नाम है इनका, बंगारू जनता पार्टी और हम लोग हमारे साथी आप सब Unterstüt इतना कहना चाहता हूं कल जब मैं हास्पिटल जा रहा था अपने ट्रीट्मेंट के लिए I.L.B.S तो एंबुलेंस में जो साथी हमारे साथ थे दिल्ली पुलिस के जवान उनसे मैं पता नहीं क्यों बातचीत में मेरे मूँ से एक शब्द निकला कि इस्वर के घर में देर है अंधेर नहीं है अर्विंद केजरिवाल मनीश सौधिया सतेंद्र जैन ये सारे साथी पूरी इमानदारी के साथ बाहर निकलेंगे और जेल के ताले तूटेंगे लेकिन इने 181 दिनों में इने 181 बैयासी दिनों में मैं बड़ा परेशान हुआ एक चीज सोचके जेल के कस्ट से नहीं याद रखना जेल तो मैं भाजपाईयों से कहता हूँ जेहल और ये लाठी ये मुकदमे का डर ये बंदर घुर की किसी और को दिखाना आम आदमी पार्टी वालोगों एक बात को लेके परेशान हुआ अरविंद केजरिवाल जी से पूछो कहते कोई सराब घोटाला नहीं हुआ मनीश सिसोधिया से पूछो कहते कोई सराब घोटाला नहीं हुआ मुझसे बार बार पूछा मैंने का कोई सराब घोटाला नहीं हुआ आतिसी जी से पूछा इन्होंने का कोई सराब घोटाला नहीं हुआ सौरब ने प्रेस कॉन्फेंस करके बार बार का सराब घोटाला नहीं हुआ भाजपाई कहते थे सराब घोटाला हुआ है हुआ है हुआ है अर्विंद केज्रिवाल ने इसलिए कहा क्योंकि उन्होंने सराब घोटाला नहीं किया मनीश सिसोधिया ने इसलिए किया कि उन्होंने सराब घोटाला नहीं किया संजे सिंग ने इसलिए कहा हमारे नेताओं ने इसलिए कहा कि हमने सराब घोटाला नहीं किया भारती जन्ता पाटी सरसले के पाउं तक सराब घोटाले में डूबी हुई है याद रखना 55 करोन रुपए की रिश्वत खुले आम खाईए किस से खाईए किस से खाईए सरद रेड़ी से सराब के कारोबारी से और उसके बारे में लिखा गया किंग फिन तो भाजपाई पहुँचे बोले रिश्वत देनी है उसने का मैं तो किंग पिन हूँ तो उसने का पचपन करोण का पिन गाड़ो हम तुमें किंग बना देंगे उसने पचपन करोण का पिन गाड़ा बाजपाईयों ने गड़ी गिनना सुरू किया उसको का तुम तो किंग हो किंग हो किंग हो सरद रिड़ी जिन्दाबाद तो सराव घोटाला किया है किसने किया है किसने किया है किसने किया है किसने किया है बाजपाईयों ने किया है वक्त ज़्यादा हो रहा है साइद आप क्या अभी कह रहे हैं बोलने के लिए समय आदिल भाई आदिल भाई की पर्ची आ गई तो मैं थोड़ा डर गया दूँए साथियों और दोस्तों मैं सिर्फ एक ही बात कहना चाहता हूँ एक ही बात कहना चाहता हूँ और मैं इसको दिल से मानता हूँ इसलिए कह नहीं रहा हूँ सिर्फ इस आम आदमी पार्टी को अपना परिवार मानते हैं हम लोग ये हमारे लिए परिवार है परिवार और इसलिए जेल से छूटा तो अपने परिवार से मिलने बाद में गया पहले अर्विंद केजरिवाल जी के भावी के पास गया मिलने के लिए मनीज भाई के भी घर जाओंगा और सतेन भाई के भी घर जाओंगा ये हमारा परिवार है और अगर हमारे परिवार पर कोई संकत आएगा तो एक एक करकरता सीना तान के अपने नेता के साथ ख़ड़ा रहेगा मैंने आज भावी के आँखों में पहली बार आसु देखा है और मैं आपसे कहना चाहता हूँ इन आसुओं का बदला इश्वर लेगा इन आसुओं का बदला दिल्ली की दो करोड जनता लेगी और मैं इस देश की जनता से और दिल्ली की जनता से हाथ जोड के अपील करना चाहता हूँ इन तानासाहों से साउधान हो जाओ ये किसी के लिए अच्छे नहीं है ये आख में आसू दे सकते हैं केजरिवाल आपके चेहरे पे मुसकान और खुसी दे सकते हैं केजरिवाल आपके बच्छों के भविस्ति के लिए काम कर सकते हैं केजरिवाल आपको मुफ्त सिक्षा, मुफ्त इलाज, बसकी फ्री आत्रा आपके सुक दुक में आपके साथ भाई की तरह बेटे की साथ तरह खड़े हो सकते हैं ये आपके आख में सिर्फ आँसू दे सकते हैं याद रखिए और इसलिए हाँ जोड़कर अपील करना चाहता हूँ कि अगर हम लोग मानते है अगर हमारे दिल में पार्टी के लिए जरासा भी जज़बा है और हम इसको अपना परिवार मानते है तो आज हमारे परिवार का मुखिया जेल में है अरविंद केजरिवाल और हमको संकल्प लेना होगा कि जब तक केजरिवाल जी जेल में है हम दस गुना जादा मेहनत करेंगे और जेल का जवाब वोट से देंगे जेल का जवाब वोट से देंगे क्योंकि इसी में तो सबसे ज़्यादा ताकत है इसी वोट में तो सबसे ज़्यादा ताकत है और यही आपकी सरकार इनकी आँखों की किरकरी बनी है जो आप लोगों के लिए काम कर रहे हो केजरिवाल जी, मनीस, सौधिया जी, सतेन, जैन जी कैसे लोगों के लिए खाम कर रहे हैं यही तो किरकिरी है और कौन सी पार्टी है यह कौन सी पार्टी है बंगारू जनता बंगारू जनता और बंगारू जनता पार्टी वह पार्टी है जिसने देश का ग्री राजमंत्री किसको बनाया टेनी को किसको बनाया आजाए मिसरा टेनी को पूरे देश ने देखा ना पूरे देश ने देखा न उसके बेटे ने देश के चार अनदाता किसानों को कुचलते हुए उसका वीडियो पूरे देश ने देखा वो कोने देश का ग्रिह राज मंतरी आपने देखा पहलवान बेटियों के न्याय की बात आई परधान मंत्री खामोस कहते हैं केजरिवाल इस्तीफा दो मनी पुरे एक साल से जल रहा है वहाँ की बेटियों को निवस्त करके वहाँ की पत्नी, वहाँ के एक फाउजी की पत्नी को निवस्त करके घुमाया गया उस, उस, उस हिंसक, उस हिंसक मुख्यमंत्री का इस्तीफा नहीं मांगते भाजबाई जो एक राज्य को जला रहा है एक साल से, उसका इस्तीफा नहीं मांगते है जो आपके बच्चों को सिख्षा दे रहा है उसका इस्तीफा मांगते इसलिए किसी भी गलत फहमी में मत रहना और अगर ये इस्तीफा वाला चक्कर सुरू हो गया तो जान लो ये सारे विपक्ष के जितने भी मुख्यमंत्री है सब जेल में होंगे और सब को स्तीफा देना पड़ेगा इसलिए इनके चक्कर में मत पढ़ना इसलिए इनके चक्कर में मत पढ़ना और इसलिए कल से जब भी कोई पत्रकार आप से पूछे या कोई भी आपको भाजपाई सवाल करे तो उनसे कहना भाई, PM भी कानून में बराबर है, दो मुकदमा हम लिखवा रहे हैं, किसी राज्य में, चाहे वो हैदराबाद में, चाहे वो महाली में, चाहे रोपड में, चाहे बंगाल में, चाहे तमिल नाडु में जाक मोधी जी पूस्ताथ में सामिल हो, क्यों बाई? सामिलों बराबरी का मामला हो तो मैं आप सबसे यही तो बताया भाईया कि सराब घोटाला उपर से लेके नीचे तक भाजपाई सराब घोटाले में डूबे हुए है सराबोर है हमारा मनी ट्रेल खोज रहा हो मनी ट्रेल तो साफ साफ दिख रहा है भाजपाईयों का वहां तेल तक बिलकुल अचा एक चीज बताओ पंकर जी है हमारी पार्टी के अंदर कोई आदमी चंदा देता है अगर कोई आदमी चंदा देता है उसके बारे में पता होता है हाँ यह चंदा दिया 55 करोण रूपे उस आदमी से आपने रिश्वत खाई जिसको पहले ग्रिफतार किया गया और क्या 55 करोण की रिश्वत के बारे में यहां मीडिया के साथ ही है बताईए क्या भारती जनता पार्टी के सीड्स नेताओं को पता नहीं रहा होगा पता नहीं रहा होगा तो इसलिए मैं सिर्फ यह कहना चाहता हूं इनसे भाई और आज मैंने जेल से छूटते ही कहा और जेल से छूटने के बाद अपने काम में लग गया हूँ जस्न का वक्त नहीं है जंग का वक्त है जस्न का वक्त नहीं है जंग का वक्त है संघर्ष के लिए तयार हो जाओ जम के लड़ेंगे और लड़ेंगे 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 जित से अपने केस के विशे में बोलने से मना किया गया है लेकिन अर्विंद केजरिवाल जी और मनिस सौधिया जी के केस में बोलने से सुमनाथ जी आप वकील है भाई आतिसी जी बता दीजेगा गलत तो नहीं कह रहा हूं दीपक भाई भी वकील है मना नहीं किया है तो मैं इस कोट के इस आदेश का अक्षर सा पालन करूंगा लेकिन केजरिवाल और मनिस सौधिया और सतेन जैन और अब बोलना चाहिए बोलूंगा अपने केस के बारे में नहीं बोलूंगा क्योंकि एक कोट का अदेश है सहौरब भाई कह रहें बोलने भी नहीं देंगे हम नहीं बोलेंगे लेकिन केजरिवाल जी के और मनिस सौधिया जी के केस के बारे में बोलूंगा और मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ हमारे नेता सौध प्रतिसत इमानदार हैं और उनको दबाने डराने जुकाने लाठी चलाने मुकदमे लिखने और जेल भेजने की कोशी से बंद करो वो बाहर आएंगे पूरी इमानदारी और सच्चाई के साथ बाहर आएंगे मैं इस पूरी लड़ाई में एक वो सक्स जिसने अपने बेवाग तरकों से अदालत के सामने अदालत के सामने पूरे सच को लाने का काम किया अभिशेक मनु सिंग्वी जी का हिर्दे की गहराईयों से धन्यवाद देना चाहता हूँ हिर्दे की गहराईयों से धन्यवाद देना चाहता हूँ और कल कुछ मैं अस्पताल में था उल जलूल खबर चल रही थी उल जलूल खबर एक बात याद रखना एक बात याद रखना इस सरीर के एक एक अंग में निस्था है इमानदारी है सच्चाई है और पार्टी के लिए जीने और मरने का जजबा है इसलिए इसलिए किसी के भी मन में किसी की प्रकार की संका और आसंका हो तो इसी वक्त उसको निकाल के कूड़े दान में डाल देना हम लोग जाड़ु आ रहे हैं और यह जो कीचर फैलाए हुए है भाजपाई ही इनकी गंदगी को हम लोग साब करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आभार बहुत किताबे पढ़ी बहुत किताबे पढ़ी जेल के अंदर बहुत समय मिला किताबे पढ़ने का सहीद आजम भगत सिंग को जब फासी की सजा सुनाई गई तो उनके भाई उदास थे एक लाइन कहके अपनी बात खतम करूँगा उन्होंने अपने भाई कुलतार सिंग को चिठी लिखी और चिठी के अंत में लिखा जफा का मतलब होता है अत्याचार उन्होंने अपने भाई को लिखा उन्हें ये फिक्र है हर दम नया तर्जे जफा क्या है उन्हें यह फिक्र है हर दम नया तर्जे जफा क्या है हमें भी शौक है देखें सितम की इंतिहां क्या है हमें भी शौक है देखें सितम की इंतिहां क्या है और हमने तो कहा था पुधान मंत्री जी हम आपकी यातना के पैमाने को चेक करना चाहते हैं चेक करना चाहते हैं रुके न जो रुके न जो जुके न जो दबे न जो मिटे न जो हम वो इंकलाब है जुल्म का जवाब है हर शहीद हर गरीब का हमी तो ख्वाब है रुके न जो जुके न जो जुके न जो दबे न जो मिटे न जो हम वो इंकलाब है जुल्म का जवाब है हर शहीद हर गरीब का हमी तो ख्वाब है रुके न जो जुके न जो जी रहे हैं इसलिए कि प्यार जग में जी सके प्यार जग में जी सके आदमी का खून कोई आदमी न पी सके माली को माली को मजूर के नौकरों हुजूर के फर्क को मिटाएंगे समानिता को लाएंगे रुके न जो हम वो इंकलाब है दुल्म का जवाब है हर शहीद हर गरीब का हमी तो क्वाब है रुके न जो जुके न जो मानते नहीं है फर्क हिंदु मुसल्मान का हिंदु मुसल्मान का जानते है रिष्टा इनसान से इनसान का जाती के धर्म के भाशा और वेस के दुंद को मिटाएंगे समानिता को लाएंगे रुके न जो रुके न जो जुके न जो दबे न जो मिते न जो हम वो इंकलाब है दुल्म का जवाब है हर शहीद हर गरीब का हमी तो क्वाब है रुके ना जो, रुके ना जो, रुके ना जो, रुके ना जो भारात माता की इंकलाब